गाइस अगर आप अपने WhatsApp को किसी भी रिजिनल लैंगवेज में यूज करना चाहते हो चाहे हिंदे, इंग्लिश, बांगला, उर्दू या फिर मराटी किसी भी लैंगवेज में तो ये आप कैसे कर सकते हो या फिर अगर आपके घर में कोई आपके बड़े या फिर छोटे कोई भी लोग है जिनको जो है अपने WhatsApp को रिजनल लैंगवेज में यूज करना है तो ये आप बहुत या असानी से कर सकते हो बाई एक बार बस एक बार इस वीडियो को पूरा देख लो खुरी मानने लग जाओगी तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हाँ अगर मुझे मुझे परस्टेपस को देखते हैं कि कैसे हम आप WhatsApp में जो है किसी भी language को रेजने लेंगवेज में चेंज कर सकते हैं तो simply से जो है अपने WhatsApp पर आजाओ तो देखो यहाँ पर मैंने अपना WhatsApp को open कर लिया है देख सकते हो कि यहाँ पर मेरा WhatsApp पूरा open हो गया है और उसके बाद अब यहाँ पर क्या करना है कि उपर में थ्री डॉट दिख रहा है सिंपली से इसको क्लिक करो और लास्ट में option दिख रहा है settings का जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा interface आजाएगा settings का उसके बाद यहाँ पर क्या करना है इसके नीचे आओ और यहाँ पर थर्ड लास्ट में का option दिख रहा है app language का ठीक है सिंपली से इसके अंदर आ जाओ यहाँ पर देखो अलग-अलग बहुत सारा language दिख रहा है ठीक है अभी फिलाग देख लो कि यहाँ मेरा English में सब कुछ लिका हुआ है अब मैं इसको करता हूँ Hindi तो मैं हिंदी जैसे किया अब देख सकते हुआइस कि सारा चीज़ यहाँ पर हिंदी में चेंज हो गया है तो इसी तरीकि से रिजिनल लेंगवज में चेंज कर लोगे तो जिनको भी जो है कोई other language समझ नहीं आता है तो वो अपने रिजिनल लेंगवज में आराम से इसको पढ़ सकते हैं और जो सामने बारे से चैट भी कर सकते हैं और बहुत ही आसाने से WhatsApp को यू ऐसा ही टिप्स और ट्रिक्स और बहुत ही कमाल ज़ाद वीडियो है यहां पर दो वीडियो का लिंक दे रहा हूं जो भी जानना उस पर क्लिक करो एंड इंजोई करो